यह है हमारा grand entrance 8 feet का जो की grand entry को ensure करता है और इसके साथ lobby मिलता है हमें सबा 4 by 8 feet का तो काफी अच्छी lobby है हम 4BHK flat की series लेके आए हुए है और आपको multiple 4BHK option पूरे node extension में जो हैं वो हम दिखाने वाले हैं तो यह हमारा first 4BHK का project है जिसको हम दिखा रहे हैं जैसे हम enter करते हैं lobby स आगे बढ़ते हैं तो left side में हमें एक बड़ा सा room मिलता है और इस room के साथ हमें मिलता है attached washroom काफी ventilated है day time में आप देखे मैं video suit कर रहा हूँ तो पूरे room में अगर मैं lighting की बात करूँ तो काफी अच्छी lighting है और यह हमारा washroom है यहां पे washroom आपको काफी बड़े size के मिलते है साड़े 5 भाई 8 feet का आपको washroom मिल जाता है और washroom में भी आप देखेंगे lighting काफी अच्छी है तो proper lighting पूरे आपको flat में मिलने वाली है और ventilation भी बहुत अच्छा मिलने वाला है इस room के साथ attach हमें मिलता है balcony balcony जो living end इस room के साथ attach है और balcony का size काफी बड़ा है लिए तो यह काफी अच्छा option हो सकता है और 130 मीटर वाइड रोड पे यह लगा हुआ प्रोजेक्ट है मतलब में रोड का यह प्रोजेक्ट है जहापे आपको petrol pump दिख रहा है सामने कई सारी building है दिख रही है तो opposite side knowledge park 5 है ऐसी जेड है तो आगे हम बात करेंगे मैं यह कह रह का living room है and dining room separate है 9 by 9 का तो दोनों में काफी ample space है और दोनों को अपने according privately design भी हम कर सकते हैं आगे की तरफ जब हम बढ़ते हैं तो यह देखते हैं यह दिखे हमारा living room है जो कि properly separate है यह हमारा breakfast counter मिलता है हमारे kitchen के साथ and kitchen का size भी काफी अच्छा है 10 by 8 का kitchen का huge size मिलता है and kitchen से जब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं तो यहां पर एक हमें running balcony मिल रही है जो कि काफी लंबी है लगबाग 22 feet की balcony मिलती है जो कि पूरे नोडा extension में कहीं भी आपको नहीं मिलने वाला है और इसको आप अपने तरीके से decorate कर सकते है storage space design कर सकते हैं तो काफी अच्छा option मिलता है अब हम में मिलता है हमारा room number two और room number two साढ़े दसबाई साढ़े बारा का है तो room की size भी काफी अच्छी है और आपको बताता चलो कि room की entry grand है it means 8 feet height का आपको सारे room की door sizes है वो मिल रहे हैं यह actual flat में आपको visit करा रहा हूं जिसमें की कोई confusion ना हो यह आप देख सकते हैं कि cavity form में आपक इसके साथ attached washroom है again मैं कह रहा था कि यहां पर washroom काफी अच्छे size के हैं तो लगबग 6 बाई 8 का यह washroom आपको मिल जाता है और आपको lighting proper है और इस room के साथ आप देखेंगे again balcony यह balcony number two है और यह भी काफी huge है 12 बाई 28 का यह balcony और यहां से view देखिए क्या amazing view है और यह सामने हमार इंडिया का सबसे बड़ा data center योटा data center operational हो चुका फर्स्ट फेज और यह कई सारी building है जो construct हो रही है यहां पर बड़ी कंपनिया आ रही है आप देखें मल्टी नेशनल कंपनिया एक से दो साल में operational मिलने वाले क्योंकि टावर खड़े हो चुके हैं तो जल्द ही आपको लोकेशन पर आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला और यह हॉट लोकेशन है में रोड की प्रॉपर्टी है और यह देखिए आप का फूर भी एच के टावर का construction देख सकते हैं कि इस एक्चुल फेच पर यह construction चल रहा है एक्चुल साइट पे अब यह हमारा रूम नंबर थ्र लिए रूम नंबर थ्री के साइज के मैं बात करूं तो दस बाई साड़े बार का रूम मिलता है काफी सिलिंग हाइट देखेंगे तो काफी अच्छा है तो काफी खुला खुला रूम लगता है और अगेन यह कैवटी फॉर में आपको आल मीरा मिल जाता है और रूम के सबस्काउय आपके लिविंग रूम को में नहीं ऊपने होते हैं जिससे कि आप काफी अच्छे सी यूटिलाइज कर सकते हैं अपने लिविंगल और और यह हमारा फॉर्थ रूम है के मीरा और फॉर्थ रूम का साइज है बारा अवा stiff को बताता चलू अगेन कि पूरे आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा कोई क्वेरी हो तो आप हमारे नबर पर कॉल कर सकते हैं हमारी सपोर्ट टीम से बात कर सकते हैं बाई बाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में